Hello guys, good morning, welcome back to channel. Guys आज हम आपको दिखाने वाले हैं प्रकृति की बनाई हुई एक अद्भुत संरचना जो कि एक रिवर के अंदर है। रिवर में एक पत्थर है जो कि मेढक के आकार का है, तो उस जगह को Frog point कहते हैं, जो कि रानीखेत रोड में है और NainitaL से करीब करीब उनतीस किलोमीटर पड़ता है। उस जगह का नाम है गरमपानी। गरमपानी मार्केट से थोड़ा सा पहले एक नदी है, नदी के बीच में एक झूला पुल है। आप झूला पुल को क्रॉस करते हैं, उसके बाद रिवर में जाते हैं। तो झूला पुल से जो दिखाई देता है वो पत्थर का मेढक, जिसको Frog point कहते हैं। तो वो बेहद ही खूबसूरत और ब्यूटीफुल प्लेस है। और आप उस मेढक को देखेंगे, पत्थर को देखेंगे तो ऐसा लगेगा जैसे मेढक है वो, बिल्कुल उस तरह का शेप है, इसलिए उस जगह का नाम Frog point रख दिया गया है। तो गाइस चलिए आज हम आपको दिखाते हैं Frog point. तो बने रहिए ब्लॉग में, मजा आएगा आपको आज Frog point देखने में। दोस्तों अभी हम जहाँ पर खड़े हैं ये है मुक्तेश्वर रोड, और क्या खूबसूरत ही व्यू है देखिए आप। चारों तरफ ग्रीनरी, चीड़ और देवदार के पेड़, खूबसूरत आसमान, पहाड़। और अब हम यहाँ से चलेंगे Frog point. फ्रेंड्स हम पहुँच चुके हैं कैंची धाम और मेरे सामने आप देख रहे हो कैंची मंदिर जो कि नीम करोली महाराज का है। और गाइज इसका ब्लॉग मैंने तीन चार पाँच दिन पहले डाला था। अगर आपको कैंची मंदिर के बारे में जानकारी चाहिए तो आप मेरे ब्लॉग को देख सकते हैं। और अभी हम सीधे चलेंगे Frog point गरमपानी, क्योंकि हम लेट हो रहे हैं ऑलरेडी। यह है कैंची आश्रम और आज तो थोड़ी कम भीड़ है, अदरवाइज़ यहाँ बहुत भीड़ रहती है। और ये मुख्य द्वार है कैंची धाम का, ये देख सकते हैं आप। आपने देखा होगा कई सारे वीडियोस में कई जगह। दोस्तों कैंची धाम से कुछ आगे बढ़ने के बाद, कुछ किलोमीटर के बाद हमको ऐसा पत्थरों से बना हुआ रास्ता दिखाई देता है और इन पत्थरों को तारों के बीच में बांध के रखा गया है और बेहद ही खूबसूरत लगते हैं और ये बहुत मजबूती से लगाए गए हैं और ये सालों साल चलते हैं। अब हम पहुंच चुके हैं राती घाट बैंड और यहाँ पे एक बहुत बड़ी गौशाला है जहाँ पर गायों को पाला जाता है और एन सी सी के बच्चे भी यहाँ पर आके कैंपिंग करते हैं और <clears throat> मैं भी कई बार कैंपिंग करने आया हूँ यहाँ पर। और गाइज ये सामने आप देख रहे हैं, इस घर के जस्ट बगल में जो रास्ता जा रहा है लेफ्ट हैंड साइड, ये पैदल पैदल NainitaL जाता है और भवाली जाता है।
दोस्तों अब हम राती घाट बैंड क्रॉस करने के बाद पहुंचने वाले हैं राती घाट के पुल, जिसको रामगढ़ पुल कहा जाता है। और ये आ गया वो पुल, और इसके नीचे बहुत खूबसूरत सा झरना या आप छोटी सी नदी बहती है कह सकते हैं। और ये झरना भी जाके शिप्रा नदी में ही मिलता है। और फ्रेंड्स हम चलते चलते पहुंच चुके हैं दो पाखी, और ये है दो पाखी का दुर्गा मंदिर। ये अक्सर आपने अगर अल्मोड़ा या रानीखेत गए होंगे तो रास्ते में ज़रूर देखा होगा। और बस थोड़ी देर में हम लोग पहुंच जाएंगे। दोस्तों बस सौ मीटर का डिस्टेंस रह गया होगा यहाँ से Frog point के लिए। और देखिए कितना खतरनाक लैंडस्लाइड हुआ है, बहुत ही ज़बरदस्त लैंडस्लाइड है। और ये पत्थर आने का बहुत बड़ा खतरा है यहाँ पर। और बारिश में तो बहुत ही मुझे लग रहा है कि यहाँ से बहुत पत्थर आते होंगे, तो संभल संभल के धीरे धीरे चलना चाहिए। और धूल काफ़ी उड़ रही है क्योंकि मिट्टी मिट्टी है चारों तरफ, और बारिश में तो बहुत ही खतरनाक हो जाता होगा ये रास्ता। गाइज हम पहुंच चुके हैं Frog point, और ये देखिए गाड़ियां खड़ी हैं। जो लोग यहाँ घूमने आते हैं गाड़ियां ऊपर ही खड़ी कर देते हैं, कोई पार्किंग की व्यवस्था नहीं है। रोड के किनारे पर संभाल के गाड़ी खड़ी करनी हुई है यहाँ। गाइज हम पहुँच चुके हैं गर्म पानी से थोड़ा पहले रिवर है एक, मैं आपको बैक कैमरे से दिखाता हूँ। तो गाइज ये रिवर आ रही है, ये जो रिवर आ रही है ये भवाली से कैंची होते हुए शिप्रा रिवर, जिसके बारे में मैंने आपको अपने लास्ट ब्लॉग में बताया था, वो यही रिवर है। ये एक दो किलोमीटर आगे जाके गर्म पानी के बाद खैरना में मिलती है, और फिर ये कोसी के नाम से बन के चलती है क्योंकि ये कोसी नदी में मिल जाती है। और हम जा रहे हैं झूला पुल के ऊपर। गाइस ये है झूला पुल, और ये खूबसूरत सी रिवर देखिए। और थोड़ी ही देर में बस मैं आपको दिखाने वाला हूँ फ्रॉग, जो कि रिवर के अंदर बड़ा सा पत्थर है फ्रॉग के शेप में, इसलिए इस जगह को Frog point कहते हैं। और ये झूला देखिए क्या खूबसूरत सा है। और गाइज ये देखिए हमारे सामने ब्यूटीफुल सा स्टोन फ्रॉग, इसलिए इसको Frog point कहते हैं। देखिए, और ये नीचे बहुत प्यारी सी रिवर है, लोग रिवर के बीच में पत्थरों पर बैठे हैं और बहुत प्यारा सा व्यू है गाइज, अल्टीमेट व्यू है। मैं यहाँ बचपन से आता हूँ, अक्सर कभी भी छुट्टी करके यहाँ पे नहाने का अपना ही मज़ा है। देखिए Just one one and half kilometre के बाद खैरना एक प्लेस है, वहाँ अल्मोड़ा से सोमेश्वर से एक रिवर आती है, कोसी रिवर, और ये उसमें जाके मिल जाती है और फिर कोसी के नाम से बहती है। और चलते हैं रिवर में, और ब्रिज के उस पार ये बहुत प्यारा सा ब्रिज है। तो गाइज़ यहाँ पर रेस्टोरेंट वगैरह भी हैं, अगर आप यहाँ बैठ के खाना पीना चाहें तो आप खा सकते हैं। और इसके ऊपर कैंपिंग भी होती है, बहुत सारे टेंट लगे हैं, तो एकोमोडेशन फैसिलिटीज़ भी है। तो अगर आप रुकना चाहें तो इस ब्यूटीफुल प्लेस पे रुक भी सकते हैं। ये देखिए क्या लगता है। दोस्तों मैं इस समय हूँ Frog point पर और मेरे पीछे देखिए पत्थर का बना हुआ मेढक, और मैं इस समय खड़ा हूँ झूला पुल पर, और ये बहुत ही ब्यूटीफुल सा प्लेस है और नीचे रिवर बह रही है, पत्थर का बना हुआ मेढक है और आसमान देखिए कितना साफ है और खूबसूरत रिवर। और ये लैंडस्लाइड हुआ है, काफ़ी बड़ा लैंडस्लाइड है। और वो रोड देख रहे हैं जो वो NainitaL जा रही है और लेफ़्ट साइड ये रोड जा रही है अल्मोड़ा रानीखेत। तो गाइज़ ये रेस्टोरेंट है, यहाँ पर बैठ के आप चाय कॉफ़ी मैगी खाना जो कुछ भी चाहें उसका आनंद ले सकते हैं। और अब हम लोग चल रहे हैं रिवर के अंदर। इस तरह से छोटा सा कच्चा सा रास्ता है जो कि आपको रिवर में उतार देगा। और वो है ब्रिज जिस पर हम थोड़ी देर पहले ऊपर खड़े थे और अब नीचे आ गए ब्रिज से। फ्रेंड्स हम यहाँ बचपन से आते हैं और अक्सर यहाँ आके पानी में नहाते थे, और उस समय इतने पर्यटक तो नहीं आया करते थे, लेकिन वक्त के साथ साथ यूट्यूबर्स ने हम जैसे इसको वायरल किया और यहाँ पर लोग टूरिस्ट भी आने लगे। और अब यहाँ अक्सर भीड़ भाड़ तो रहती है, अभी तो ऑफ सीज़न है इसलिए उतनी भीड़ नहीं है, अदरवाइज़ काफ़ी भीड़ रहती है यार। लोग पानी में नहाते हैं, इंजॉय करते हैं। और ये है वो पत्थर का बना हुआ मेढक जिसकी वजह से इस जगह का नाम है Frog point. लेकिन इस Frog point में जो रिवर है ना, ये रिवर चार चांद लगाती है। अल्टीमेट रिवर है, खूबसूरत और बहुत गहरा नहीं है, आप आराम से नहा सकते हैं। ये देखिए क्या साफ पानी आ रहा है। अभी तक ये शिप्रा है, डेढ़ किलोमीटर के बाद ये गर्म पानी खैरना में शिप्रा कोस, कोसी नदी में मिल जाएगी, फिर ये कोसी रिवर कहलाएगी। चलिए Frog point के पास चलते हैं। गाइस मज़ा ही आ गया यहाँ आके तो। जितनी बार भी मैं यहाँ आता हूँ उतनी बार नया लगता है मुझे, और यहाँ आके दिल खुश हो जाता है और जाने का दिल नहीं करता। दिल तो मेरा अभी भी, सॉरी गिरते गिरते बचा, दिल तो मेरा अभी भी कर रहा है कि कपड़े उतार के पानी में घुस जाऊँ। तो गाइज़ मेरे पीछे देखिए ये पत्थर से बना मेढक और बहुत ही प्यारी लोकेशन है। Nainital से जस्ट उनतीस किलोमीटर का डिस्टेंस है यहाँ। तो मैं कहता हूँ अगर आप रानीखेत जाते हैं या अल्मोड़ा जाते हैं तो यहाँ रुक के आप एंजॉय कर सकते हैं, और नहीं भी जाते हैं तो Nainital से स्पेशली आप आ सकते हैं कैब बुक करके, और आपको यहाँ आके बहुत अच्छा लगेगा। और कल कल बहता हुआ पानी, साफ सुथरा क्रिस्टल क्लियर वाटर। और जस्ट पीछे देखिए ऊपर ये जो पुल है, ये ब्रिज है, बहुत ही प्यारा ब्रिज है। इस तरह के ब्रिजेस पहाड़ों में देखने को मिलते हैं और यही पहाड़ की पहचान भी है। और अब हम पहुंच चुके हैं ये Frog point पर। तो गाइज ये है Frog point का पत्थर जिसे हमने छू लिया आके, और दूर से ये मेढक के आकार का दिखाई देता है और बहुत अच्छा लग रहा है यहाँ पर। मैं कुछ चीज़ें तो बयान भी नहीं कर सकता हूँ, इतना अच्छा फील हो रहा है यहाँ पे आके। बस थोड़ा सा कुछ कमी खलती है मुझे यहाँ पर, क्योंकि बहुत से लोग यहाँ आके शराब पीना और बहुत सारी ऐसी एक्टिविटीज़ करते हैं, उसके बाद जो है अपना गंदगी यहीं छोड़ जाते हैं, वो बहुत है। ये देखिए, अगर पिया भी उन्होंने तो इसको ले जाना चाहिए साथ में। ये जो गंदगी है बस यही दिल थोड़ा सा दुखा देती है हमारा। गाइज लोग एंजॉय करते हुए पानी में, और वाकई क्या जगह है, अल्टीमेट प्लेस है, खूबसूरत सी रिवर। और ये है पत्थर से बना हुआ मेढक जो कि अपोजिट साइड से दिखता है मेढक, यहाँ से तो उन्हें दिखाई नहीं दे रहा है। और ये झूला पुल, गाइस दिल कर रहा है यहीं बैठे रहो, और ये भी दिल कर रहा है कपड़े उतारो और जो है पानी में घुस जाओ, लेकिन अभी कुछ चेंज करने के लिए साधन नहीं है, अदरवाइज दिल तो बहुत कर रहा है। इतना बढ़िया व्यू और इतना अच्छा पानी और अलग ही मज़ा भाई साहब, किसी स्विमिंग पूल में और कहीं भी जाके आपको इतना मज़ा नहीं आएगा जो इस रिवर में आएगा। साफ पानी की रिवर। गाइस मैं इस समय खड़ा हूँ Frog point पर और यहाँ बहुत प्यारी लोकेशन है। और मेरे पीछे देखिए आप, सिप्रा रिवर बह रही है और ये देखिए पत्थर का बना हुआ मेढक है, इसलिए इस जगह को Frog point कहते हैं। और बहुत प्यारी सी लोकेशन है। मेरे ऊपर देखिए आप, झूला पुल है ये। इस पुल को क्रॉस करके आप नीचे आएंगे और इस रिवर में नहा सकते हैं, एंजॉय कर सकते हैं और बहुत प्यारी सी जगह है ये। और ये NainitaL से उनतीस किलोमीटर का डिस्टेंस है और ये गर्म पानी में एग्जिस्ट करती है। यहाँ से थोड़ी दूर पे जाएंगे तो गर्म पानी का मार्केट है। तो गाइज अगर इस लोकेशन पे आ, आना है तो मुझे आप मैसेज कर सकते हैं, मैं आपको यहाँ के बारे में सारी जानकारी दूंगा।
दोस्तों, मेरा सभी दर्शकों से निवेदन है और जिन जिन तक ये वीडियो पहुंच रहा है, प्लीज़ आप यहाँ आएँ, घूमिए, एंजॉय कीजिए, पर गंदगी ना कीजिए। जो कुछ भी आप गंदगी यहाँ पर करते हैं आप उसको साथ ले जाइए, डस्टबिन में डालिए। ये देखिए लोग शराब की बोतलें यहाँ आते हैं, शराब पीते हैं और उनको यहीं छोड़ जाते हैं, फोड़ जाते हैं, जिससे लोगों को लगने का खतरा है। और ये गंदगी आप ऊपर ले जाके रेस्टोरेंट के डस्टबिन में डाल सकते हैं।
तो गाइज ये है गर्म पानी स्थित Frog point और ये एक बहुत प्यारी सी लोकेशन है गाइज जो हमने अभी आपको दिखाई। यहाँ पर झूला पुल और पत्थर का बना हुआ मेढक और बहुत प्यारी सी रिवर है। तो गाइज अब हम चलते हैं वापस NainitaL, क्योंकि अब समय छः बजने वाला है। तो I hope ये प्लेस आपको पसंद आया होगा और ये ब्लॉग भी आपको पसंद आया होगा। और ये जगह और मेरा वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं कल सुबह नए ब्लॉग के साथ। तब तक आप लोग अपना और अपनों का बहुत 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 ख्याल रखिए और दुआओं में याद रखिएगा। Good bye.